नमस्कार, मैं विराट कोली, आज आपसे एक भारतिय खिलाडी के तौर पे नहीं, पर एक भारतिय नागरी के तौर पे बात कर रहा हूं, जो कुछ मैंने पिछले कुछ दिनों में देखा, लोगों की भीड, सडकों पे, जुन में गुमते लोग, कर्फ्यू का पालन ना करना लोगडाउन का पालन ना करना, यह सब देखके मुझे ऐसा लगा कि हम इस लड़ाई को बहुत ही साधारण तरीके से देख रहे हैं और यह लड़ाई उतनी साधारण नहीं है, जितनी हम लोगों को दिखती है, हम लोगों को महसूस होती है तो मेरी सबसे यही एक रिक्वेस्ट है आज कि फ्लीज, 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 सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, उसको फॉलो करें जो भी सरकार ने हमको डेरेक्टिवस दिये हैं जो भी चीज़ें करने को दिये हैं उसको प्लीज प्लीज बहुत इमानदारी से पूरी इमानदारी से फॉलो करें ये सोचें कि अगर आपके परिवार में किसी को भी कोई भी प्रॉबलम हो जाए आपकी लापरवाई के वज़े से तो आपको कैसा महसूस होगा तो प्लीज हमारी सरकार, हमारे मेडिकल एक्सपर्ट्स बहुत महनत कर रहे हैं इस समय पे इस चीज़ के लिए और ये चीज़ तभी सक्सेस्फुल हो पाईगी जब हम लोग भारतिय नागरिक होके अपनी जिम्मेदारी पूरी निभाए मस्ती मजाद करने के लिए रोडों पे निकलना इस महौल का फाइदा उठाना मेरी नजर में अपने देश से इमानदारी नहीं है तो अभी मैं आप लोगों के साथ मिलकर ये चीज़ ठीक होने देखना चाता हूँ और मैं आप लोगों जबिंती करता हूँ कि प्लीज जो भी सरकार हमें कहरी ये करने को उस चीज़ का पूरा पालन करें